नमस्कार जमातादी मैं हूँ आपके अपनी लाइफ डिजाइनर जीत हुआ चारे 19 जुलाई वेडनस टे यानि बुद्वार का देन है और आपके राशिफल के साथ हमाज देन है जिनका आज के दिन बर्थडे आविश्व वेरी वेरी हैपी बर्थडे आपको बहुत बहुत शुपकामना है आपके जनम दिन की खुब अच्छे से सेलिबरेट कीजे जनम दिन लेकिन इस उपाई को जरूर कीजेगा जो उपाई हम खास करके आपके लिए लेकर के आए हैं कौन सा उपाई है जिसे आपने जरूर करना है बताएंगे अभी लेकिन पहले आपने बड़ के दिन 21 लडु लेने हैं 21 लडु में से अपने सारे के सारे लडु पहले गनेशी के अरपित रख़ते लें動ैंगे उन्हें से पाँच लडु गनेशी के कुरा अकेर खना है बाकि कर सकते हैं लेकिन आप ने नीशीयर करना है यह आपने उपाई जरूर करना है अज के दिन वात्थरे का दिन है अम चाहते है कि आपका बर्थरे बीचyah हो आप इच्छा होआठ साल हो अप साथ के साथ ये उपाईज जरूर किजें, बागी आप जो भी सही होग आप किसी का करना चाहते हैं, तो आज के दिन कर सकते हैं, ग्रहों की बात करेंगे, राशियों की बात होगी, लेकिन पहले बात होगी, गोचर की ग्रहों की लखी अक्षर भी आपका इंतजार कर रहा है, इन फैक्ट आप भी लखी अक्षर का इंतजार कर रहे होंगे थोड़ा सा इंतजार ओर सूरे रहेंगे करकराशी में दो डिगरी के हैं बुध और चंद्रमा के साथ रहेंगे चंद्रमा करकराशी में 19 डिगरी के हैं सूरे और बुध के साथ रहेंगे मंगल सिंग राशी में 11 डिगरी के हैं शुक्र के साथ रहेंगे बुधकर कराशी में 21 डिगरी के हैं सूर्य और चंद्रमा के साथ रहेंगे गुरू 18 डिगरी के हैं मेश राशी में राहू के साथ रहेंगे शुक्र सिंग राशी में 4 डिग्री के हैं मंगल के साथ रहेंगे शनी कुम्भा राशी में 12 डिग्री के हैं शनी वक्रिय चल रहे हैं राहू मेश राशी में 6 डिग्री के हैं और गुरू के साथ हैं के तू तुला राशी में 6 डिग्री के हैं ये तो ग्रहूं का हाल हुआ, अब बात होगी आपकी राशियों की लखी अक्षर का थोड़ा सा इंतजार आपने करना है, यह कि बड़ा एक्साइटमेंट भरा होता है लखी अक्षर, छोड़ा सा दे अक्षर होता है लेकिन फाइदा बहुत बड़ा देता है, जल्दी पुड़ा सा बदलाब भी लाएं, दूसरों के मसलों में टांग अड़ाने से बचें, संतान के साथ किसी भी तरीके का वाद विवाद ना करें, शुबंग के बाद करें बरहें गचार, शुबंग रहें का आपके लिए नारंगी, नारंगी रंगा इस्तमाल अप चाहें तो माता जी को आज के दिन कुछ न कुछ उपहाद जरूर दीजेगा उनका अशिर्वाद ले करके किसी भी कारे के लिए जा रहे हैं, तो चले जीए काम बन जाएगा, यातरा पर आप जाना चाहते हैं, तो जा सकते हैं, यातरा शुब फल देने वाली रहेगी, रिष्टेदा कि बात करते हैं अपने कर्मों के उपर खास करके ध्यान देने की जरूरता है यानि आज के दिन धर्म कर्म के कारें जरूर करें कुरोध को अपने उपर हावी ना होने दें जीवन साथी के साथ ताल मिल बना करके रखें शुबंग की बात करें रहे का पांच शुब्रंग रह हैं माता जी के स्वास्त का खासकर के आज के दिन ध्याण एक करते हैं शादी का प्रस्टावा सकता है आज के दिन, काम में भी मन लगाने का प्रयास करें, निया काम अगर शुरु करना चाहते हैं कर सकते हैं लेकिन महुरत देख कर के, शुबंग की बाद करें रहे पीले रंका इस्तमाल आप चाहें तो आज के दिन कर सकते हैं वर्गो यानि कन्या की बात करते हैं गाड़ी अगर स्वाइम चलाते हैं तो साब्धानी से चलाईएगा मन के अंदर थोड़ी से उधल पुधल भी आज के दिन रह सकते हैं लेकिन जल्दवाजी से बचेंगे तो किसी भी घटना से और किसी भी नुक्सान से बच सकेंगे तो आज के दिन जल्दवाजी ना करें शुबंग की बात करें वर रहेगा एक शुबरंग रहेगा आपके लिए पीला पीले रंका इस्तमाल आप चाहें तो आज के दिन कर सकते हैं तुला यानि लिब्रा की बात कर अचानक धन के फायदे का योग है कोट के मामलों से आपको सफलता मिलेगी विजय मिलेगी शत्रू अपनी वज़ा से खुदी परेशान रहेंगे तो शत्रू की तरफ ध्यान देने की जरूरत नहीं है शुबंग की बात करेव रहेगा आठ शुबंग रहेगा आपके लिए का काम को लेकर के थोड़ा सा अटेंटिव रहने का प्रयास करें स्वास्त में थोड़ा सा उपर नीचे उतार चड़ाव हो सकता है तो किसी भी तरीकी से ध्यान रिखेगा अपनी दवाई ना छुड़ें इंफेक्ट डॉक्टर की सलाह ले ले शुबंग की बात करेव रहेग अगर होती है तो हमें अज़स्ट करने का थोड़ा सा प्रयास करना चाहिए बदलाव थोड़ा सा आपको करने की जरूरत है और बदलाव में अज़स्ट करने की भी जरूरत है शुबंग की बात करेव रहेगा तीन शुब रहेगा आपके लिए सिल्वर सिल्वर रंग का इ विवाद ना करें शुबंग की बाद करें वह रहेगा छे शुब्रंग रहेगा आपके लिए ब्राउन बुरा बुरे रंग का इस्तामाल आप चाहें तो आज के दिन कर सकते हैं कुम्भा यानि एक वेरिस की बाद करते हैं जुठा लालच आज के दिन किसी को भी ना दे बादों को सुलचाने का परियास करें पढ़ाई मन लगा करके करें शुबंग की बात करें रहेगा आठ शुब्रंग रहेगा आपके लिए पीला पीले रंग का इस्तामाल आप चाहें तो आज के दिन कर सकते हैं आखरी राशी है मीन राशी यानि पाइसियन मित्रों के बात साजह ना करें रुके हुए धन की प्राप्ति हो सकती है आपको दूसरों को रस्पेक्ट दें ताकि आपको भी रस्पेक्ट मिले शुबंग की बात करें रहेगा एक शुब्रंग रहेगा आपके लिए जामनी जामनी रंग का इस्तेमाल आप चाहें तो आज के दिन कर सकते हैं यह तो था हाल आपकी राशियों का अब बात करेंगे आपके लकी अक्षर के कल है बीस जुलाई और गुरुवार यानि थरस्टे का दिन है लकी अक्षर है आपका ना लेकिन ना नहीं होगी किसी काम की कच्ची हल्दी लीजिए उसका रस निकाली उससे आपने यह अक्षर लिखना कागस के ओपर जब आप अक्षर लिखें ओम गुरुवे नमाहा पांच बार अक्षर को लिख करके बोल दीजिए यकीन मानी आपके काम बनेगे एनर्जी अच्छी होगी और आपको हर काम में सफलता मिलेगी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जरूर पहुंचाईएगा चैन आप ही कराशी फल के साथ आज़िर होंगे तब तक के लिए नमस्कार जैमात अदी